साथियों, इंग्लिश में आपने कहावत सुनी होगी, killing two birds with one arrow, एक तीर से दो निशाने। दो तो निशाने मारते होंगे वो अंग्रेज, लेकिन हम क्या करेंगे, एक तीर से छह निशाने मारेंगे। आज इतनी बड़ी बड़ी वास्तु की रेमेडीज आपको बता दूंगा मैं, जिससे आपकी खुल जाएगी लॉटरी। क्यों? क्योंकि आपको परेशान कर रही हैं वो सब चीज़ें जिनके बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूं, और उनका समाधान बहुत आसान, चुटकी बजाते ही वास्तु रेमेडी। जानने के लिए चलेंगे इस वीडियो पर आखिर तक, छोड़ना नहीं एक पॉइंट भी। नमस्कार साथियों, मैं हूं डॉक्टर आनंद भारद्वाज, आपका जाना पहचाना Vastu Consultant, और आप हर वीडियो में मुझसे वो उम्मीद करते हैं जो उम्मीद आपकी कोई भी पूरी नहीं करता। आपको बताऊंगा इस वीडियो में बड़ी बड़ी वो रेमेडीज़ जो आपके लिए बहुत ज़्यादा काम की हो सकती हैं, क्योंकि आप परचेज करने वाले हैं या रहते हैं या बना रखा है आपने एक मकान, फैक्ट्री, दुकान, शोरूम आपने बना रखा है। वास्तु की रेमेडी, एक रेमेडी, एक रेमेडी से बहुत सारे वास्तु दोष खत्म होने के तरीके आपको बताऊंगा। एक तीर से छह निशाने, ये आज आपको बताऊंगा कैसे मारेंगे। आपके घर के आसपास, फैक्ट्री के आसपास, दुकान के सामने, कहीं पर भी किसी भी चीज़ के सामने ऐसा कोई स्थान हो सकता है जिसे कहते हैं बरियल प्लेस, कोई शमशान हो सकता है, कब्रिस्तान हो सकता है आपके सामने ऐसी चीज़ जो कि बहुत ज़्यादा सुखद नहीं होती और बहुत बार तो टेंशन भी क्रिएट कर देती है। अब क्या करेंगे, दुकान तो वहाँ से हटेगी नहीं, घर तो आपका हटेगा नहीं वहाँ से। जब तक वहाँ पर रहते हैं तब तक आपने क्या करना है, वो रेमेडी करनी है जो मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ। एक बहुत ज़बरदस्त रेमेडी आज आपसे शेयर करूँगा। इसके बाद ये हो सकता है, ये भी ऐसी जगह है जो कि बहुत ज़्यादा नेगेटिव है, जहाँ पर जाते हुए बच्चे बड़े बूढ़े सब घबराते हैं और वहाँ पर रात के टाइम वहाँ पर जब गूंजता एक अजीब सा सन्नाटा, घर के सामने बन जाती है नेगेटिव स्थिति। कोई कहता है यहाँ पे भूत नाच रहे हैं, कोई कहता है यहाँ पर नेगेटिविटी है। अपनी अपनी बातें सबकी होती हैं। आगे चलते हैं, खंडहर हो सकता है आपके घर के सामने हो सकता है। बहुत बार हमने देखा है महानगरों में भी, बड़ी बड़ी कॉलोनी में भी घर के सामने कोई खंडहर होता है, टूटा फूटा मकान होता है, बिल्कुल देखने में जिसे नेस्त कहते हैं, बड़ा मनहूस दिखाई देता है। अब क्या करें, वो जब बनेगा तो बन जाएगा, जिसने बनाना है तब बनाता रहेगा, लेकिन आपके घर के सामने है, आपके पड़ोस में है, बिल्कुल साथ में है, कहीं भी हो सकता है। ऐसी स्थिति आपके लिए नेगेटिविटी पैदा करती है। और ऐसे घर में जहां घर के सामने इनमें से कोई भी नेगेटिव चीज़ें होती हैं, वहां पर कभी भी तरक्की नहीं होती, विकास कभी नहीं होता, बनते बनते काम बिगड़ते हैं, घर में चलता है हमेशा क्लेश। ये तीन पहचान होती है ऐसे घरों की जिनके बिल्कुल सामने, अड़ोस पड़ोस में, दाएं बाएं कहीं पर भी कोई नेगेटिविटी हो सकती है। इसके बाद आगे चलते हैं, सूखा पेड़। कई बार क्या होता है कि आप बहुत अच्छी जगह रहते हैं लेकिन सामने एक पेड़ सूख गया, जब सरकार काटेगी तो काटते रहेगी, लेकिन तब तक के लिए आपके लिए बहुत बड़ी समस्या होती है।
और आप उसको हटा नहीं सकते। लॉ हैं हमारे, ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं कि आपके पास वो अथॉरिटी नहीं है कि किसी भी पेड़ को कभी भी काट के वहाँ से हटा दें। उसमें भी रेमेडी काम आएगी जो आज बता रहा हूँ एक मिरर से, छोटे से शीशे से। आगे चलते हैं, देखते हैं एक मनहूस मकान थोड़ी दूरी पर है, बिल्कुल सामने नहीं है लेकिन थोड़ी दूरी पर है, वहाँ से भी नेगेटिविटी इंपैक्ट करती है। साथियों, मेरे पास sensor, scanner, meter, computerise scanning system है जिनसे इन सब चीज़ों का दूध का दूध, पानी का पानी होता है और हम चेक कर सकते हैं कि क्या इनकी नेगेटिविटी हमारे घर पे या हमारी फैक्ट्री पे या हमारे प्लॉट पर आ रही है या नहीं आ रही है, और अगर आ रही है तो किस उसकी इंटेंसिटी क्या है, बिल्कुल उसको हम जो है डिजिटल तरीके से देख सकते हैं। वो तो होता है सही तरीका, बट अगर सामने आपके ऐसा कुछ है, इससे पहले कि आप अपने मन में कुछ अच्छा बुरा सोचें या नेगेटिविटी पालें, तो वो रेमेडी जो मैं बताने वाला हूँ छोटे से मिरर की, वो रेमेडी जिसका खर्चा कुछ नहीं है, 100, 200, 500 रुपये के अंदर रेमेडी होती है, वो आप ज़रूर कर लेना। इसके बाद आगे चलते हैं। ये देखिए, ये घर है, क्या रेमेडी करेंगे? ये भी घर अगर मान लिया किसी ने बना लिया है, किसी बिल्डर ने बहुत खर्चा किया, आप बिल्डर हैं, आपने बना लिया, आगे नहीं बिक रहा है, सामने से टी पॉइंट आ रहा है, टी पॉइंट आके टक्कर मार रहा है, वहाँ से कुछ टी पॉइंट पॉजिटिव कुछ नेगेटिव होते हैं। पॉजिटिव नेगेटिव के लिए आप मेरी और वीडियो देख लेना। इसके अलावा ये जितनी पहचान मैंने आपको बताई है, अगर घर के बिल्डिंग के सामने अगर इनमें से कुछ भी होता है तो आपने क्या करना है, परेशान होने से पहले, मन में चिंता पालने से पहले, वहम पैदा करने से पहले और अंधविश्वास में फंसने से पहले आप ये कर लेना कि आप ये मिल जाएगा आपको। इसको बागुआ मिरर भी कहते हैं, पाकुआ मिरर भी कहते हैं, फेंगशुई का मिरर होता है साथियों ये, और बहुत आसानी से मिल जाता है, ऑनलाइन भी मिल जाता है आपको। ध्यान से देख लेना, थोड़ा सा इसको एनलार्ज कर रहा हूँ ताकि आप इसको पहचान पाएँ और आपके लिए कोई समस्या ना हो। ये देखिए, ये शेप का होता है, कलर इसमें कुछ भी हो सकता है, बीच में जो है एक मिरर लगा होता है, कॉन्वेक्स मिरर होता है। एक्चुअली जो ये पाकुआ मिरर होते हैं या बागुआ मिरर होते हैं, तीन तरह के होते हैं। एक में होता है कॉन्वेक्स, एक में होता है कॉन्केव और एक के अंदर होता है प्लेन मिरर। प्लेन भी यूज़ हो सकता है और ये कॉन्वेक्स ज़्यादातर यूज़ होता है। कॉन्केव यूज़ नहीं करना। कॉन्केव क्या करता है, सक करता है, खींचता है किसी चीज़ों को। वो खैर बहुत गहराई हो जाएगी फेंगशुई की। चाइनीज़, ये चाइनीज़ इसको फेंगशुई बोलते हैं हम। साथियों, विश्व की जितनी भी संस्कृति हैं, जो जो ज्ञान जहाँ जहाँ पर है, उसमें से जो भी हमारे लिए काम का होता है उसको अपने लिए यूज़ कर लेते हैं हम। भारतीय सिस्टम के अनुसार जो बहुत पहले जब चाइनीज़ सामान नहीं आया करता था और ये साधन नहीं थे, उस समय पर हम आठ कोने का मिरर शीशा बनाने वाले से कटवा कर लाया करते थे। अष्टकोण मिरर कहते थे। आठ कोने का मिरर भी आप कटवा के लगा सकते हैं अपने घर के सामने, प्लेन मिरर में भी कोई समस्या नहीं होती है। ये क्या करता है, जब जैसे आपके घर के सामने आपने लगाया, इसको बाहर लगाया, तब ये क्या करेगा कि जो भी एनर्जी सामने से आ रही है, किसी भी सामने वाली एनर्जी से जिस एंगल से आ रही है उसी एंगल से वापस जाएगी।
इसका मतलब क्या है कि शीशे की अपने ये इनेट वैल्यू है, इसकी अपनी इनेट वर्च्यू इसके अंदर है, एक गुण इसका अपना होता है कि वो क्या करता है, जो भी चीज़ सामने से आती है उसको उसी एंगल से वापस भेजता है जिस एंगल से वो चीज़ आ रही होती है। अब देखिए ये मिरर काम कर जाएगा आठ कोने का। आगे यहाँ पे लाइनें बनी होती है, इसका अपना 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 इसका मीनिंग होता है बागुआ के हिसाब से, और हमारे लिए काम का होता है ये कॉन्वेक्स मिरर। अगर ये नहीं मिलता तो छोटा सा मिरर आपने देखा है आजकल जो है गाड़ी के ऊपर भी लगाते हैं बहुत बार। ये देखिए गाड़ी के मिरर के ऊपर जो है लगा देते हैं बहुत बार ताकि पीछे का व्यू दिखाई दे। ये देखिए ये आपको स्पष्ट दिखाई देगा। ऐसा मिरर भी लगा सकते हैं। मार्केट में आपको जो है कॉन्वेक्स मिरर ही मिल जाएगा। अगर आपको जो है बागुआ या पाकुआ मिरर नहीं मिल रहा वो लगा सकते हैं। शीशे वाले से बोले कि आठ कोने का मिरर काट के दे दें, वो भी लगा सकते हैं। और आपने देखा है बहुत बार कि जो टर्निंग होती है वीआईपी एरिया में कहीं जहाँ गाड़ी घूमती है वहाँ पर एक बार आपने कभी देखा कोने के ऊपर वहाँ पर एक बड़ा सारा मिरर लगाया होता है। इतना बड़ा नहीं चाहिए। आप पूछेंगे साइज़ कितना हो भारद्वाज जी, साइज़ इस मिरर का हमारा कंसर्न उससे नहीं है, हमारा कंसर्न इससे नहीं है कि इसका साइज़ कितना बड़ा है। हमारा कंसर्न इस बात से है कि हमारा जो मिरर है जो बीच में शीशा लगा है ये कम से कम तीन चार इंच का तो ही होना ही चाहिए। प्लेट किससे कितनी बड़ी हो कोई फर्क नहीं पड़ता। अब इसकी क्वालिटी कितनी होती है, ये दो सौ रुपये का मिलता है या दो हज़ार रुपये का लेते हैं, एक ही काम करता है, बिल्कुल बराबर काम करता है। और चलते चलते आखिर में एक बात बता दूं काम की आपको, ये हमेशा जब लगाया जाता है तो ऐसे नेगेटिव सीन के सामने लगाते हैं या फिर टी पॉइंट के सामने लगाते हैं। इसको कभी भी उत्तर या पूरब दिशा में ना लगाएं, कभी भी नॉर्थ में ईस्ट में किसी भी मिरर को बिल्कुल मत लगा देना। वो घर के बाहर होगा तो फिर नॉर्थ और ईस्ट से आने वाली एनर्जी को ही वापस कर देगा। उसकी रेमेडी दूसरी होती है, मेरे वीडियो पर आपको आसानी से मिल जाएंगी। और हाँ, सेवेंटी एटी परसेंट केसेस के अंदर अगर बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी सामने से आती है तो ये मिरर चटक जाता है, टूट जाता है। और बिना कारण से हमने देखा कि लोगों ने कहा सर नीचे गिर पड़ा। जितनी बार गिरे, जितनी बार चटके, जितनी बार टूटे, उतनी बार आपने इसको बदलना है, जाता रहे। ऐसा भी माना जाता है कि अगर नेगेटिविटी आती है बहुत ज़्यादा और बार बार ही टूटता है तो कुछ दिन के बाद में दो चार बार टूटने के बाद फिर ये टूटना बंद कर देगा। उसके बाद नेगेटिविटी आपकी पूरी तरह से वहाँ से ख़त्म हो जाएगी। पर इसको हटाना नहीं है, ये हमेशा लगा रहना चाहिए, हमेशा ऐसी चीज़ के सामने। साउथ फेसिंग में, वेस्ट फेसिंग में मैंने आपको बताया। मुझे लगता है कि छोटे से वीडियो में मैंने आपको बहुत सारी काम की बातें बता दी, वो बातें जो आपके माइंड में घूम रही थी और चिंता आपको दे रही थी बहुत दिन से। साथियों, मेरे इस चैनल को आपने सब्सक्राइब ज़रूर किया होगा, मुझे पता है, और शेयर भी आपने करना ही करना है। अगला वीडियो फिर आपके सामने आएगा, देखना मत भूलना। हो सकता है कि वही वीडियो आपकी ज़िंदगी को बदलने वाला हो।